नमस्कार, आप सभी को प्रणाम। मैं Vibhu श्रीवास्तव आज कक्षा क्लास ट्वेल्व के लिए केमिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर सॉलिड स्टेट के साथ प्रस्तुत हूँ। रानी रेवती देवी सरस्वती विद्या निकेतन के द्वारा मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज के इस चैप्टर में हम बात करेंगे अपने क्लास ट्वेल्व सिलेबस के पहले चैप्टर सॉलिड स्टेट या ठोस अवस्था की। इसमें प्रमुखतः मेनली हम स्टडी करेंगे उन सभी टॉपिक्स की जो सॉलिड से रिलेटेड हैं। आज बेसिक introduction का फर्स्ट पार्ट होगा। चलिए चलते हैं। आप देख सकते हो पहला पॉइंट लिखा है general character of solids. Solids के जो सामान्य प्रॉपर्टीज होती हैं उसके बारे में यहाँ बताया गया है। जैसा कि आप सब बखूबी जानते हो पिछली कक्षाओं में कि सॉलिड या ठोस की दो बेसिक प्रॉपर्टी है। पहला क्या कि उनके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, उनके जो एटम्स हैं, जो भी उनके अणु हैं, उनके बीच लगने वाला जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, जिसे हम हिंदी में अंतरा आणविक आकर्षण बल कहते हैं, वह बहुत ही स्ट्रांग होता है, प्रबल होता है। इसी प्रबल अंतरा आणविक आकर्षण बल के कारण वे सभी अणु एक दूसरे के पास-पास रहते हैं। दूसरी प्रॉपर्टी आप देख सकते हो निश्चित आयतन एवं आकार। ये भी हम जानते हैं कि सॉलिड वो जिसका वॉल्यूम और शेप जिसमें कभी कोई इजीली चेंज ऑटोमेटिक नहीं आता हो, जब तक उस पर हम कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई ना करें। नेक्स्ट लाइन आती है टाइप्स ऑफ सॉलिड। केमिस्ट्री के बेसिस पर सॉलिड को टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है। पहला है क्रिस्टलाइन और दूसरा है एमॉर्फस। क्रिस्टलाइन को हिंदी में कहते हैं क्रिस्टलीय और एमॉर्फस को कहते हैं अक्रिस्टलीय। क्रिस्टलाइन सॉलिड का मतलब क्या होता है? व्यवस्थित, सिमेट्रिकल और सिस्टमैटिक। मींस अगर आप कुछ भी ऐसा देखो जो सिस्टमैटिक है उसको हम लोग क्या कह सकते हैं? क्रिस्टलाइन। और अगर हम बात करें एमॉर्फस के, अक्रिस्टलीय के, तो उसका मीनिंग होता है नॉन सिस्टमैटिक। आप यहाँ नीचे देख सकते हो एक अरेंजमेंट है जिसमें सिस्टमैटिक लिखा है और एक अरेंजमेंट है जिसमें नॉन सिस्टमैटिक लिखा है। सिस्टमैटिक का मतलब क्या होता है? अगर आप अपने घरों की दीवारों को एग्जाम्पल में लो, बहुत सिंपल एग्जाम्पल मैं कंसिडर करूंगा। अगर अपने घरों की दीवारों को लो तो उसमें आप क्या पाते हो कि जो ईंटें लगी होती हैं वो एक सिस्टमैटिक मैनर में होती हैं या नॉन सिस्टमैटिक? आंसर क्या होगा? सिस्टमैटिक। तो वो जो एक सिस्टमैटिक अरेंजमेंट है, आप उसमें ध्यान दो, मेजोरिटी अधिकतर जो ईंटें हैं वो सब एक जैसे शेप की होंगी। कहीं पे आपको ऐसा नहीं दिखाई देगा कि कोई ईंट बड़ी है, कोई ईंट छोटी है या ऐसा कुछ भी है, वहाँ पर ये कोई भी चीज़ नहीं होगी। तो वो चीज़ क्या है? सिस्टमेटिक। तो अगर आपसे कभी कोई पूछे what is the meaning of systematic arrangement, तो सिस्टमेटिक अरेंजमेंट का मतलब क्या है? एक सिस्टम से जब कोई चीज़ लगी हो उसको क्या कहते हैं? सिस्टमेटिक। उसके ठीक बगल में आप देखो, अगर आप कभी यात्रा करो, कभी जर्नी करो पर्वत एरियाओं के, हिल एरियाज की, कहीं के भी, तो हिली एरियाज में आप देखते हो कि पहाड़ के जो पत्थर हैं वो बिल्कुल रैंडम शेप में होते हैं। क्या किसी का कोई शेप फिक्स होता है क्या? आंसर क्या होगा? नहीं, किसी का कोई भी शेप फिक्स नहीं होता। जब शेप फिक्स नहीं है तो वो जो कैसा सॉलिड है, it is called as amorphous. क्या वहाँ कोई पर्टिकुलर अरेंजमेंट है क्या? अगर आप सोचें तो, तो वहाँ पे कोई पर्टिकुलर अरेंजमेंट नहीं है। तो क्रिस्टलीय या क्रिस्टलाइन का मतलब क्या? एनीथिंग which is systematic, वो कुछ भी जो सिस्टमेटिक हो वो क्या है? क्रिस्टलीय है। And what is the meaning of amorphous? अक्रिस्टलीय का मतलब क्या है? वो कुछ भी जो सिस्टमेटिक ना हो। अब अगर यहाँ देखिए, यहाँ पे एक पूरा स्लाइड है जिसमें रिप्रेजेंटेशन है रॉक सॉल्ट यानी कि सिंपल ऑर्डिनरी नमक का, और एक साइड है ग्लास जो आपके घरों में शीशे लगे होते हैं। अगर आप क्रिस्टलाइन सॉल्ट को देखो तो यहाँ पे आप क्लियर देख सकते हो जहाँ पे रॉक सॉल्ट लगा है कि सब कुछ बिल्कुल एक सिस्टम से अरेंज है, तो वो क्या है? क्रिस्टलाइन है। एमॉर्फस में देखो, आप क्लियरली वॉच आउट करो, क्या सभी मॉलिक्यूल्स सब कुछ एक कंपैरेटिव मैनर में अरेंज है क्या? आंसर is no. यहाँ पर सभी मॉलिक्यूल एक पर्टिकुलर मैनर में अरेंज नहीं है। अब एक जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लेवल के लिए कि what is the difference between crystalline and amorphous. Board के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है ये कि क्रिस्टलाइन और एमॉर्फस में डिफरेंस क्या है। अब मैं आपसे एक सिंपल क्वेश्चन पूछूँगा, एक जनरल थॉट और जनरल कंसिडर सोच के देखिए, अगर आपके सामने कोई भी ऐसी चीज हो जो सिस्टमेटिक है, जो एक सिस्टम में है, जो एक सिमेट्री में है, तो हम लोग बखूबी जानते हैं कि जो भी चीज़ सिस्टमेटिक होगी वो ऑब्वियस सी बात है कैसी होगी, स्टेबल होगी। और जो कुछ भी अनसिस्टमेटिक है या नॉन सिस्टमेटिक है वो कैसा होगा, कंपैरेटिवली अनस्टेबल होगा। तो यहाँ पे आप देखो क्रिस्टलाइन की पहली प्रॉपर्टी जो डिफरेंशिएट की गई है पहली हेडिंग क्या है? मेल्टिंग पॉइंट। मेल्टिंग पॉइंट क्या कहा है कि क्रिस्टलाइन सॉलिड का मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा? हाई होगा, लेकिन एमॉर्फस सॉलिड का मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा? लो होगा। आप क्लियरली सोचो, जो चीज़ सिस्टमेटिक होगी वो स्टेबल होगी, और जो स्टेबल होती है उसको मेल्ट करना हमारे लिए ऑलवेज क्या होता है? कठिन होता है। तो यही रीज़न है कि क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या होते हैं? हाई मेल्टिंग पॉइंट के, और एमॉर्फस सॉलिड कैसे होते हैं? लो मेल्टिंग पॉइंट के। अगली बार अगली प्रॉपर्टी देखो, स्टेबिलिटी, वो तो कंसीडर है आपको। स्टेबिलिटी क्रिस्टलाइन कैसे होंगे? हाई स्टेबल। एमॉर्फस कैसे होंगे? लो स्टेबल। सिंपल वही लॉजिक, जो सिस्टमेटिक है वो स्टेबल है, जो नॉन सिस्टमेटिक है वो अनस्टेबल है। बात आती है ज्योमेट्री की। मैं फिर वही क्वेश्चन कहूँगा, अगर कोई चीज़ सिस्टम से है, सब कुछ परफेक्ट अरेंज्ड है, तो उसकी जो शेप होगी, उसकी जो जियोमेट्री होगी वो कैसी होगी? जाहिर सी बात है वो डेफिनेट होगी। यही रीज़न है कि क्रिस्टलाइन सॉलिड्स की जो ज्योमेट्री है, जो भी उनके मॉलिक्यूल्स का शेप है, जो भी अरेंजमेंट है, वो कैसा है? Hundred percent definite. But in the case of amorphous वो अनडेफिनेट है। अनडेफिनेट यानी कि उसका कोई पर्टिकुलर अरेंजमेंट नहीं है। इससे पहले वाले स्लाइड में आपने देखा था कि वहाँ पर किसी प्रकार का आप देख सकते हो आपके ग्लास के शेप में कि यहाँ पर कोई पर्टिकुलर ज्योमेट्री शेप नहीं है, लेकिन रॉक सॉल्ट में ज्योमेट्री शेप सब कुछ एज it is है। अब अगली प्रॉपर्टी क्या? Physical state. Crystalline solid का सबसे अच्छा एग्जांपल आपके जो nearer, that is iron. Iron is a crystalline solid. क्या वो कैसा होता है? हार्ड रिजिड होता है। लेकिन एमॉर्फस का आप देखो, ग्लास हो सकता है, कोयला हो सकता है, मोम हो सकता है, रबर हो सकता है। ये सारी की सारी चीज़ें कैसी है कंपेरेटिवली? सॉफ्ट है कि हार्ड है? तो वो उसके कंपैरिजन में कैसी है? सॉफ्ट है। अब एक पॉइंट आता है कि क्रिस्टलाइन सॉलिड कैसा होता है? एनाइसोट्रॉपिक, और एमॉर्फस सॉलिड कैसा होता है? आइसोट्रॉपिक। एनाइसोट्रॉपिक मतलब विषमदैशिक और आइसोट्रॉपिक मतलब समदैशिक। एक चीज मैं समझाना चाहूंगा, ट्रॉपिक। ट्रॉपिक मतलब क्या होता है? डायरेक्शन या दिशा। अगर आप ध्यान दो, ट्रॉपिक मतलब क्या होता है? डायरेक्शन या दिशा। एनआइसो, आइसो मतलब हम लोग पढ़े हैं इलेवेंथ में, आइसो मतलब क्या होता है? सिमिलर। तो जो सिमिलर डायरेक्शन का हो उसे कहेंगे आइसोट्रॉपिक या फिर समदैशिक, और जो सिमिलर डायरेक्शन का ना हो उसे हम कहेंगे एनाइसोट्रॉपिक या फिर विषमदैशिक। इसका सबसे अच्छा एग्जांपल NaCl, CSBr, जितने भी आयोनिक आपके हैं वे सारे के सारे किसका एग्जांपल हैं? क्रिस्टलाइन के। और जितने भी <coughs> और जितने भी एमॉर्फस हैं वो कैसे हैं आपके आइसोट्रॉपिक के। चलिए समझते हैं। ये इमेज ऐसी है जो आपने अक्सर देखी होगी। अगर इस इमेज को देखो तो मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूँ, अगर क्या ये पूरा जो अरेंजमेंट दिखाई दे रहा है स्टूडेंट्स का, ये अरेंजमेंट सिस्टमेटिक है या नॉन सिस्टमेटिक है? तो आपका आंसर क्या होगा? जाहिर सी बात है ये सिस्टमेटिक है, क्योंकि यहाँ पर पहले ब्लू हाउस, उसके बगल में येलो हाउस, उसके बगल में रेड हाउस और लास्ट में क्या लगा है, ग्रीन हाउस। तो ये किस टाइप का अरेंजमेंट हो सकता है, सोचिए, क्रिस्टलाइन कि एमॉर्फस? यस, ये कैसा अरेंजमेंट है आपका, क्रिस्टलाइन अरेंजमेंट है। अब मैं एक बात कहूँगा, अगर आप ब्लू लाइन से ब्लू वाले एरो को देखो तो ब्लू लाइन के थ्रू आउट जाओ तो आपको केवल किस कलर के स्टूडेंट्स मिलेंगे, ब्लू कलर के। लेकिन अगर आप ब्लू लाइन से डायगोनल चलो तो डायगोनल चलने पर आपको पहले ब्लू हाउस का स्टूडेंट मिलेगा, उसके बाद आपको कैसे स्टूडेंट मिलेंगे लगातार, उसके बाद आपको कैसे स्टूडेंट मिलेंगे लगातार, ब्लू के ठीक बगल में येलो, येलो के ठीक बगल में रेड और रेड के ठीक बगल में ग्रीन। तो एक डायरेक्शन में बढ़ने पर आपको सिमिलर कलर मिल रहा है जो वर्टिकल होगा, लेकिन अगर आप हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में बढ़ो तो आपको अरेंजमेंट कैसे मिल रहे हैं, अलग-अलग। मैं जिस चीज़ को समझाना चाह रहा हूँ वो समझिए कि अगर आप इस रो में वर्टिकली बढ़ो फ्रंट टू बैक, सामने से आगे वाले बच्चे से पीछे वाले बच्चे तक, तो आपको एक जैसा कलर मिलेगा। ब्लू रो में बढ़ोगे तो ब्लू रो का मिलेगा। लेकिन अगर आप इस पूरे अरेंजमेंट में राइट टू लेफ्ट बढ़ो तो राइट टू लेफ्ट में क्या पाओगे, पहले ब्लू हाउस पाओगे, फिर येलो हाउस पाओगे, फिर आप ग्रीन रेड हाउस पाओगे और लास्ट में क्या पाओगे, ग्रीन हाउस। यानी कि एक डायरेक्शन में बढ़ने पर एक जैसा हाउस मिल रहा, लेकिन दूसरे डायरेक्शन में बढ़ने पर हमको अलग-अलग हाउस मिल रहा है। तो दो अलग-अलग डायरेक्शन में जाने पर क्या यहाँ पर मॉलिक्यूल्स अलग-अलग हुए, हाँ या ना? तो इसका आंसर क्या होगा, ना। तो जब किसी मॉलिक्यूल में हम डायरेक्शंस को चेंज करें, अलग-अलग डायरेक्शन में जाने पर अलग-अलग टाइप के मॉलिक्यूल मिले, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, एनाइसोट्रॉपिक। फिर से सुनिएगा, अगर किसी अरेंजमेंट में दो या दो से अधिक डायरेक्शंस में जाने पर हमको अलग-अलग मॉलिक्यूल्स मिले या अलग सा अरेंजमेंट मिले तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, एनाइसोट्रॉपिक। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब आप यहाँ पर जरा एनाइसोट्रॉपिक वाले अरेंजमेंट को देखिए।
एनाइसोट्रॉपिक में देखिए यहाँ पर प्लस माइनस प्लस माइनस का एक अरेंजमेंट है। वो अरेंजमेंट कैसा है कि एक सिस्टमेटिक पैटर्न पे है, प्लस के बगल में माइनस, माइनस के बगल में प्लस, वैसे ही प्लस के नीचे माइनस और माइनस के नीचे प्लस, एक पर्टिकुलर अरेंजमेंट है। तो अब मैं पूछूँ क्या ये क्रिस्टलाइन है या एमॉर्फस है, तो आंसर होगा क्रिस्टलाइन, क्योंकि यहाँ पर सारे मॉलिक्यूल्स प्लस माइनस के एक पर्टिकुलर अरेंजमेंट में अरेंज है। अब आप दूसरी चीज देखो, अगर मैं कहूँ आपसे डायरेक्शन बी में बढ़ने पर, तो डायरेक्शन बी में बढ़ने पर क्या होगा, आपको केवल कौन से कौन से आयंस मिलेंगे, पॉजिटिव आयंस मिलेंगे लाइन से। आप ध्यान से देखिए, अगर हम बी डायरेक्शन में बढ़ें तो हमें कौन से आयंस मिलेंगे, केवल पॉजिटिव। लेकिन अगर हम सी डायरेक्शन में बढ़ें तो यहाँ पे हमें कौन से डायरेक्शन मिलेंगे, केवल निगेटिव मिलेंगे। उसी के अपोजिट अगर हम डायरेक्शन ए में बढ़ें तो पहले प्लस मिलेगा, फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, और ये अरेंजमेंट चलेगा। अब आप सोचो, ये जो अरेंजमेंट है इसमें तीन अलग-अलग डायरेक्शंस में बढ़ने पर क्या हमको अलग-अलग टाइप के मॉलिक्यूल नहीं मिल रहे हैं क्या? और जब अलग-अलग टाइप के मॉलिक्यूल मिलेंगे तो जाहिर सी बात है उनकी प्रॉपर्टी भी थोड़ी-थोड़ी क्या होगी, अलग-अलग होगी। अगर आप प्लस प्लस वाले रो में बढ़ोगे तो जाहिर सी बात है वहाँ पे सेम चार्ज सिस्टम आएगा, और जब सेम चार्ज सिस्टम आएगा तो लगता है कि वो कुछ कम स्टेबल होना चाहिए। लेकिन आप प्लस माइनस प्लस माइनस में बढ़ोगे तो वहाँ पे अपोजिट चार्ज सिस्टम आएगा, और जब अपोजिट चार्ज सिस्टम आएगा तो वो सिस्टम ऑलवेज कैसा होगा, स्टेबल होगा कंपैरेटिवली। यहाँ नीचे लिखा भी है कि यह एक व्यवस्थित या सिस्टमेटिक रिप्रेजेंटेशन है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर सारे मॉलिक्यूल एक सिस्टम से अरेंज है। अगर डायरेक्शन ए को देखें तो यहाँ प्लस माइनस प्लस माइनस का अरेंजमेंट है, डायरेक्शन बी में प्लस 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 का अरेंजमेंट है, डायरेक्शन सी में माइनस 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 का अरेंजमेंट है। अतः हर डायरेक्शन में जो फिजिकल प्रॉपर्टी होगी वो कैसी होगी, चेंज। तो इसी अरेंजमेंट को हम लोग क्या कहते हैं, अनाइसोट्रॉपिक। अगर कोई पूछे अनाइसोट्रॉपिक क्या है तो आप क्या बताओगे, एक ऐसा सिस्टम जिसमें अलग-अलग डायरेक्शन में बढ़ने पर अलग-अलग फिजिकल प्रॉपर्टीज में दिखाई दे, उसे हम लोग क्या कहते हैं, अनाइसोट्रॉपिक। अब एक चीज आप इमेजिन करो मेरे साथ, क्योंकि मुझे आपको समझाना है। जब आप वंदना स्थल या प्रेयर पे बैठते हो तो प्रेयर पे बैठने के ड्यूरेशन पे आप क्या देखते हो कि सब लोग अगर हाउस वाइज बैठे हैं तो पहले रेड हाउस, ग्रीन हाउस ऐसे बैठता है, तो एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट है। लेकिन जब आप लंच टाइम आओ और लंच टाइम सब लोग बिल्कुल एक साथ पूरे ग्राउंड में खेलते रहें, कूदते रहें, उस सीन को इमेजिन करो। अब आप सोचो जो डिस्टरबेंस अगर एक जगह ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स हैं, उनके कोई पर्टिकुलर हाउस नहीं होंगे क्योंकि लंच टाइम है भाई, हर कोई जो चाहे जहाँ बैठ सकता है। तो वो जो पूरा सिस्टम है वो कैसा लगता है, एक जैसा लगता है कि अलग-अलग लगता है? जाहिर सी बात है एक जैसा। क्यों? क्योंकि हर कोई डिस्ट्रीब्यूटेड है without any direction, without any system. तो वो किसका एग्जाम्पल हुआ? वो एग्जाम्पल हुआ एमॉर्फस का। लेकिन प्रे टाइम जब आप बैठते हो, जब हाउस वाइज बैठते हो, तो हर चीज आप अलग-अलग देख सकते हो कि एक रो पूरी रेड हाउस की है, एक रो पूरी ब्लू हाउस की है, एक रो इस तरह। तो जो आपका डिस्टर्ब सिस्टम है वो थ्रू आउट एक जैसा लगता है। तो इसीलिए डिस्टर्ब सिस्टम को क्या नाम देते हैं? आइसोट्रॉपिक, यानी कहीं भी बढ़ो सब कुछ एक जैसा लगेगा। ठीक है, अब लास्ट जो डिफरेंस आता है वो क्या है कि crystalline solids are true solid, जबकि जो एमॉर्फस सॉलिड है वो स्यूडो सॉलिड है। अब ट्रू सॉलिड मतलब क्या? एग्जाम्पल देखिए, एग्जाम्पल में लिखा है आयरन, कॉपर, गोल्ड, ये सब ये ट्रू सॉलिड है, यानी कि परफेक्ट सॉलिड है। आयरन एक परफेक्ट सॉलिड है। लेकिन अगर आप देखो ग्लास और रबर दिखने में तो सॉलिड जैसे हैं, उनके मॉलिक्यूल्स भी एक दूसरे के पास पास हैं, लेकिन क्या वो उतने अच्छे सॉलिड होते हैं क्या जितने अच्छे सॉलिड आयरन है? आंसर is no. ठीक है, तो वो कैसा सॉलिड हुआ? Pseudo solid. True solid क्या? जो हंड्रेड परसेंट सॉलिड जैसा हो, सॉलिड प्रॉपर्टी रखे, it is a true solid. सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है आयरन। लेकिन जो आपका एमॉर्फस सॉलिड है वो कैसा है? स्यूडो सॉलिड। ग्लास, रबर, ये सब सॉलिड तो होते हैं लेकिन प्योर सॉलिड नहीं होते। आप एक काम करना चाहो तो कर सकते हो, जो जो लिखा है उसको अपनी कॉपी में लिख लीजिए। बाकी अगर आपको जो भी प्रॉब्लम होगी आप मुझे कमेंट या मैसेज कर सकते हैं। अब आता है most important types of crystalline solid. जो फर्स्ट टाइप है वो है आयनिक सॉलिड का। आयनिक सॉलिड में जो मैंने एग्जांपल लिया है NaCl, most familiar है। Na यानी सोडियम कौन सा चार्ज बनाएगा? It is form cation, यानी कि पॉजिटिव चार्ज यानी धनावेश।
और जो क्लोरीन है वो क्या बनाएगा? एनायन यानी कि नेगेटिव चार्ज, ऋण आवेश। अब आपने इलेवेंथ में पढ़ा है कि अगर प्लस माइनस अरेंज हो तो जैसा फिगर में बना है वैसा ही तो अरेंज होंगे ना, plus minus plus minus plus minus, कुछ ऐसा ही। ये एक ये एक कैसा अरेंजमेंट है, सिस्टमेटिक कि नॉन सिस्टमेटिक? ध्यान से देखिए, ये एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट है। क्यों? प्लस के बगल में माइनस ही होगा, माइनस के बगल में प्लस ही होगा, कभी भी प्लस प्लस या माइनस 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 एक साथ नहीं होंगे। तो ये अरेंजमेंट कैसा हुआ? सिस्टमेटिक। और मैं फिर याद दिला रहा हूँ, हर वो अरेंजमेंट जो सिस्टमेटिक है वो ऑलवेज क्या होगा? क्रिस्टलाइन होगा। तो अगर कोई आपसे पूछे वाई, क्यों ऐसा है कि आयनिक सॉलिड्स क्रिस्टलाइन के पार्ट हैं, तो आंसर आप क्या दोगे? क्योंकि उसके सारे प्लस माइनस मॉलिक्यूल्स एक पर्टिकुलर सिस्टम, एक पर्टिकुलर मैनर, एक निश्चित व्यवस्था में व्यवस्थित हैं, इसलिए वो सब क्या है? Crystalline solid. अब यहाँ पर आप बखूबी जानते हो, जो नीचे पॉइंट लिखे हैं कि जो ऋण और धन आवेश से बना होगा वहाँ पर लगने वाला आकर्षण बल प्रबल होगा। उसमें सॉलिड स्टेट में इंसुलेटर है। अगर आप एक नमक का डिब्बा लो और नमक के डिब्बे में दो तार डालकर उसको बैटरी से कनेक्ट करो, तो क्या कभी इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करेगी? क्या कभी नहीं करेगी। लेकिन उसी नमक में अगर आप एक गिलास पानी डाल दो, तब आप उसका एक सर्किट बनाओ और बैटरी से जोड़ो, तो करंट फ्लो करेगा? आंसर होगा हाँ, क्योंकि सॉलिड स्टेट में प्लस माइनस फ्री नहीं होते, वो एक दूसरे से टाइटली या कठोरता से बंधे होते हैं, टाइटली बाउंड होते हैं। जब बाउंड होंगे तो फ्री नहीं होंगे, जब फ्री नहीं होंगे तो कंडक्टिविटी नहीं होगी। तो एक बात हमेशा ध्यान रखनी है, हर solid ionic solid solid state में इंसुलेटर है, लेकिन एमॉर्फ, लेकिन एक्वस या लिक्विड स्टेट में या जेल स्टेट में वो कैसा है? इट इज़ अ कंडक्टर, वो एक सुचालक है। यहाँ लिखा हुआ है कि इनको अलग करना डिफिकल्ट होगा क्योंकि due to strong force of attraction, बात आप जानते हैं। जब अलग करना कठिन होगा तो वो हाईली स्टेबल होंगे, तो इनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट वो भी कैसा होगा? ज़्यादा होगा। सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है? N A C L, C A C L two, N A N O three, lithium fluoride, ये सारे के सारे आयनिस, आयनिक हैं। दूसरी बात क्या, एन ए सी एल हमने इलेवेंथ में पढ़ा है, एन ए सी एल एक ऐसा कंपाउंड है पोलर, और पोलर ऑलवेज किसमें डिजॉल्व होगा? पोलर में। सारी चीज़ें हमने पढ़ी है, क्यों का है, किस लिए। पोलर ऑलवेज पोलर में डिजॉल्व होगा, नॉन पोलर ऑलवेज डिजॉल्व किसमें होगा? नॉन पोलर में। अगली बात पे चलते हैं अब।
ये आप एक एग्जांपल देख सकते हो, जो ग्रीन बॉल है वो क्लोरीन यानी सी एल माइनस है, और जो वॉलेट बॉल है वो किसका एग्जाम्पल है? सोडियम का। एक जो आपका स्ट्रक्चर है लेफ्ट साइड में, वो किसको डिनोट कर रहा है कि सारे मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से टाइटली बाउंड हैं, बिल्कुल स्ट्रांगली कैसे हैं, बंधे हुए हैं। क्यों बंधे हुए हैं? क्योंकि उनके बीच स्ट्रांग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। उसी को समझाने के लिए हमने लेफ्ट साइड के फिगर में, दूसरे फिगर में उनको दूर दूर कर दिया। तो आप क्लियर देख सकते हो, सबसे पहले ग्रीन कलर की क्लोरीन बॉल है, उसके ठीक पीछे वॉलेट कलर की सोडियम, फिर क्लोरीन, फिर सोडियम, फिर क्लोरीन। तो एक ऐसा अरेंजमेंट यहाँ पर बना हुआ है। तो वो अरेंजमेंट कैसा है? सिस्टमैटिक है। तो आयनिक सॉलिड्स किसके टाइप हुए? क्रिस्टलाइन के कि एमॉर्फस के? तो क्या आंसर दोगे? Ionic solids are the part of crystalline. Ionic solid किसके हिस्सा है, किसके भाग हैं? क्रिस्टलीय धातुओं के या क्रिस्टलीय ठोसों के, धातुओं के लिए सॉरी। क्यों? क्योंकि उनके सभी मॉलिक्यूल्स एक पर्टिकुलर, एक निश्चित व्यवस्था में लगे होते हैं। अब अगला एग्जाम्पल आता है कोवलेंट सॉलिड का, सहसंयोजी सॉलिड। परिभाषा लिखी है, सहसंयोजक यौगिक वे होते हैं जिनका फॉर्मेशन कोवेलेंट बॉन्ड से होता है। ये बात आपको पता है कि सहसंयोजक यौगिक क्या, जिनका निर्माण किससे होता हो, कोवेलेंट बॉन्ड से होता हो। वे कोवेलेंट कंपाउंड जिनका स्ट्रक्चर सिंपल हो या कंपाउंड का अणुभार कम हो, या तो गैस होंगे या लिक्विड। आप इलेवेंथ में पढ़े होंगे और आप अपने आसपास देख सकते हो कि आपकी जो ऑक्सीजन है वो एक कोवेलेंट कंपाउंड है, और वो एक कोवेलेंट कंपाउंड है और उसके सभी मॉलिक्यूल्स किस स्टेट में हैं, लिक्विड हैं कि गैस हैं कि सॉलिड हैं। आप क्लियर देख सकते हो सभी के सभी गैसियस स्टेट में हैं। वैसे ही CO2 वो भी कैसी है, गैसियस है। तो हर वो कोवेलेंट कंपाउंड जिसका या तो एटॉमिक वेट और सॉरी मॉलिक्यूलर वेट अणुभार कम होगा, या जिसका साइज छोटा है, जिसका आकार स्मॉल है या सिंपल है, वे सारे के सारे किस स्टेट में होंगे, या तो लिक्विड होंगे या तो गैस। लिक्विड का सबसे अच्छा एग्जांपल आपके पास है H2O। आप H2O को देखो, H2O एक कोवेलेंट कंपाउंड है और कोवेलेंट कंपाउंड होने के के नाते वो एक स्मॉल कंपोनेंट है, उसका सिंपल उसका शेप सिंपल वी शेप है और वी शेप होने के रीजन से वो कैसा है, एक लिक्विड है। तो मैं जो बात बताना चाह रहा हूँ वो क्या है, हर वो कंपाउंड कोवेलेंट का जो या तो स्मॉल होगा, जिसका मॉलिक्यूलर वेट कम होगा, वो ऑलवेज कैसा होगा, या तो लिक्विड या तो गैस। बहुत कम उसका वेट है तो गैस होगा, थोड़ा ज़्यादा होगा तो लिक्विड होगा। Now next thing आती है कोवलेंट कंपाउंड जिनका स्ट्रक्चर कॉम्प्लिकेटेड या नेटवर्क टाइप का हो या जियांट या बड़ा स्ट्रक्चर हो, वो ऑलवेज क्या होते हैं, सॉलिड। एक सिंपल स्ट्रक्चर है क्राउन सल्फर का, जहाँ पे आप सल्फर का एक क्राउन जैसा स्ट्रक्चर देख सकते हो, वो एक बड़ा स्ट्रक्चर है। बड़ा स्ट्रक्चर होने के रीजन से ये किसमें एग्जिस्ट करता है, एज अ सॉलिड। और दो चीज़ें यहाँ पर जो दी गई हैं, ग्रेफाइट और डायमंड। आप बखूबी जानते हो, पढ़ नीचे वाली कक्षाओं से या लो क्लासेस से पढ़ते चले आ रहे हो that there are two important allotrope. Carbon के दो इंपॉर्टेंट अपर रूप या एलोट्रॉप है जो सॉलिड स्टेट में है। एक का नाम क्या है, डायमंड, और एक का नाम क्या है, ग्रेफाइट। आपको ये बात बखूबी पता होगी कि diamond naturally founded strongest matter है, यानी कि प्रकृति में पाया जाने वाला सबसे कठोर पदार्थ। हीरा क्या है, प्रकृति में पाया जाने वाला सबसे कठोर पदार्थ है। अब हीरे की संरचना को अगर देखें यहाँ पर, इसी प्रकार हीरे की संरचना कैसी होती है, एक नेटवर्क जैसा, एक बड़ा सा जाल जैसा बना होता है हीरे की संरचना में। वैसे ही ग्रेफाइट की संरचना में भी एक बड़ा सा जाल जैसा बना हुआ होता है। दूसरी बात देखें, हीरे के नीचे क्या लगा, थ्री डी नेटवर्क टाइप, वो एक थ्री डी वो भी अरेंजमेंट है। नेटवर्क टाइप क्यों, क्योंकि बड़ा सा नेटवर्किंग, अभी अगली स्लाइड में मैं आपको दिखाऊंगा उसको। इसी प्रकार सिलिकॉन ट्यूब, फुलरीन और बी ट्वेल्व आइकोसाहेड्रॉन, वो भी सब क्या है, कोवलेंट सॉलिड है। एक बात ध्यान देने वाली, बोरॉन ट्वेल्व आइकोसाहेड्रॉन इतना स्ट्रांग है कि उसके बने, उसके बने सब्सटेंसेस को कहीं से भी एक बुलेट भी, बुलेट भी ब्रेकडाउन नहीं कर सकते। अब नीचे एक पॉइंट आ रहा है जो आपको याद होगा, ग्रेफाइट में एक कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है, थ्री। थ्री बॉन्ड बनाने के रीजन से उसका जो हाइब्रिडाइजेशन है वो क्या है, sp3 है। और जिस रीजन से वहां पर चार वैलेंस में से केवल तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन सिग्मा बॉन्ड बनाते हैं, एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन पाई बॉन्ड बनाता है। ये सारी बातें आप इलेवेंथ में पढ़ चुके हो। और जिस रीजन से उसके पास एक इलेक्ट्रॉन फ्री रहता है एज अ पाई इलेक्ट्रॉन, और sp2 hybridisation होने की वजह से उसका जो स्ट्रक्चर है वो कैसा है? प्लेनर। तो अगर आपसे कभी भी कोई पूछे कि ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर प्लेनर क्यों है, तो रीजन क्या होगा? क्योंकि उसके कार्बन का जो हाइब्रिडाइजेशन है वो क्या है? sp2 है, और sp2 always कैसा होता है? प्लेनर होता है। वैसे ही डायमंड का स्ट्रक्चर कैसा है? आपका टेट्राहेड्रल, क्योंकि आप डायमंड में क्लियर देख सकते हो एक कार्बन कितने बॉन्ड बनाता है? फोर। फोर बॉन्ड बनाने की वजह से वहाँ पर चार के चारों इलेक्ट्रॉन सिग्मा बॉन्डेड होते हैं। सिग्मा बॉन्डेड होने की वजह से उस कंपाउंड के पास फ्री या पाई इलेक्ट्रॉन नहीं होता और वो किसकी तरह बिहेव करता है? इंसुलेटर की तरह। तो डायमंड क्या है? एक इंसुलेटर है। ग्रेफाइट क्या है? एक कंडक्टर है। क्योंकि पाई इलेक्ट्रॉन होने की वजह से, पाई इलेक्ट्रॉन होने के रीजन से ग्रेफाइट का वो इलेक्ट्रॉन पूरे सिस्टम में मूवमेंट कर सकता है। हमें बखूबी पता है कि कंडक्टिविटी के लिए या तो मूवमेंट ऑफ आयन होना चाहिए या मूवमेंट ऑफ आयन होना चाहिए या मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। ग्रेफाइट के पास एक इलेक्ट्रॉन फ्री है जो इजीली मूवमेंट कर सकता है और उसके इजीली मूवमेंट करने के कारण वो कैसा बिहेव करेगा? एज अ कंडक्टिव। ये अगले स्लाइड में देखो आप, एक कार्बन को अगर आप जो सबसे टॉप पर है वो कितने बॉन्ड बना रहा, ध्यान से देखिएगा, चार बॉन्ड बना रहा वो, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा? sp3। अगर आप ग्रेफाइट के किसी भी एक कार्बन को देखिए, वो टोटल कितने बॉन्ड डायरेक्टली बना रहा, that is a three, उसका हाइब्रिडाइजेशन होगा sp2। तो चार सिग्मा बॉन्ड sp3, तीन सिग्मा बॉन्ड sp2, ये आपको पिछले साल याद होगा। अब ये सॉलिड क्यों है, आप क्लियर देखो ना, ये दोनों स्ट्रक्चर चाहे वो डायमंड का हो चाहे वो ग्रेफाइट का हो, एक नेटवर्क जैसा स्ट्रक्चर है और नेटवर्क जैसा स्ट्रक्चर होने के कारण वो एक किसमें एग्जिस्ट करते हैं? सॉलिड में। हमने अभी कुछ ही देर पहले बताया कि वे कोवलेंट कंपाउंड या तो उनका मॉलिक्यूलर वेट बहुत ज़्यादा हो, या तो उनका जो स्ट्रक्चर हो वो नेटवर्किंग टाइप का हो, या जियांट हो, या बड़ा हो, विशालकाय हो, तो वो सब किसके रूप में एग्जिस्ट करेंगे? एज अ सॉलिड। तो वही रीज़न है कि डायमंड और ग्रेफाइट क्या है, हमारे सॉलिड हैं, क्योंकि उनका स्ट्रक्चर कैसा है, नेटवर्किंग जैसा। दूसरी बात, एक क्वेश्चन शायद आपके मन में उठे कि डायमंड इतना स्ट्रांग और ग्रेफाइट इतना वीक क्यों? ग्रेफाइट को आप हाथ से तोड़ सकते हो, लेकिन डायमंड स्ट्रॉन्गेस्ट मैटर है। तो उसका जो रीज़न जो बताया गया है कि जितने ज़्यादा लिंकेज, जितने ज़्यादा बॉन्ड बनेंगे, स्ट्रेंथ मजबूती उतनी ही ज़्यादा होगी। यही रीज़न है कि डायमंड sp3 चार लिंकेज बना रहा, चार बॉन्ड बना रहा, इसीलिए वो स्टेबल होगा। लेकिन ग्रेफाइट जो केवल तीन बॉन्ड बना रहा, वो क्या होगा? कंपैरेटिवली लो स्टेबल होगा या सॉफ्ट होगा। अगली ये कुछ और एग्जांपल्स हैं जो आपके सॉलिड हैं, चाहे वो ग्रेफाइट हो, डायमंड हो, बी सी एट हो, फुलरीन हो, कार्बन नैनो ट्यूब हो, ग्रेफीन हो, ये सारे के सारे कोवेलेंट कंपाउंड्स हैं भैया, सारे के सारे कोवेलेंट हैं। और ये सब के सब किस स्टेट में रहते हैं? Solid state में। क्यों? रीज़न क्या है? मैंने पहले बताया, फिर से बता रहा हूँ। हर वो कोवेलेंट कंपाउंड जो नेटवर्क टाइप में होगा, जिसका स्ट्रक्चर जियांट या बड़ा होगा, या जिसका मॉलिक्यूलर वेट बहुत ज़्यादा होगा, वो सारे के सारे क्या होंगे आपके solid state में। तो ये उसका रीजन हुआ। नाउ अगला टाइप आता है मॉलिक्यूलर सॉलिड। अगर आप, मैं एक सिंपल एग्जांपल लूँ, वाटर है, पानी, पानी का फॉर्मूला क्या होता है? एच टू ओ। तो एच टू ओ अगर मैं कहूँ, आप सब ट्वेल्थ में हो, आपको मालूम भी है, एच टू ओ कैसा कंपाउंड है, एटम है कि मॉलिक्यूल है? एटम क्या, अगर केवल हाइड्रोजन होता, एक हाइड्रोजन, तो वो एटम होता, लेकिन यहाँ पर बॉन्डेड हाइड्रोजन एच टू ओ है, तो ये कैसा है आपका मॉलिक्यूल है। अगर आप बर्फ़ को फ्रिज में रखो, फ्रिज में रखने से उनका टेम्परेचर क्या होगा? कम होगा। टेम्परेचर कम होगा तो उनकी जो काइनेटिक है वो क्या होगी? कम होगी, क्योंकि हमें पता है जितना ज़्यादा टेम्परेचर उतनी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी, जितनी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी उतना ज़्यादा मूवमेंट। तो यहाँ पर क्या है कि एच टू ओ एक मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल होने की वजह से उसके, उसके जो मॉलिक्यूल्स हैं टेम्परेचर कम होने पर उनकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी? कम होगी। और जब काइनेटिक एनर्जी कम होगी तो वो सब एक दूसरे के क्या आ जाएँगे? क्लोज आ जाएँगे। और जब क्लोज आ जाएँगे तो वो किस स्टेट में चले जाएँगे? आइस। तो ये एक सिंपल फिनोमेना है जो आपको पता है। अब वाटर के वाटर का एक मॉलिक्यूल जब दूसरे मॉलिक्यूल के पास आता है तो वो उनके बीच का इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस कम होता है। इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस कम होने के रीजन से वो किसमें चला जाता है? सॉलिड स्टेट में। और हमें पता है भाई कि सॉलिड मतलब क्या, जिनके मॉलिक्यूल्स के बीच इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस या अंतराणविक स्थान बहुत कम होता हो। तो नीचे लिखा है वे सॉलिड जिनका फॉर्मेशन मॉलिक्यूल्स के बीच अट्रैक्शन फोर्स से हुआ हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं? मॉलिक्यूलर सॉलिड। मॉलिक्यूल के बीच लगने वाले फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को हम लोग क्या नाम देते हैं? Van der Waals force of attraction. इसके बारे में इलेवेंथ में हम दोनों ने पढ़ा है। एग्जाम्पल क्या है? Ice, solid carbon dioxide, iodine, ये सारे के सारे किसके एग्जाम्पल हैं आपके? मॉलिक्यूल के। तो एक मत ध्यान दीजिए मेरे साथ, आयोनिक सॉलिड में कौन सा फोर्स लग रहा है? आयोनिक फोर्स। कोवालेंट सॉलिड में कौन सा फोर्स है? Just a bonded covalent force है। लेकिन जो मॉलिक्यूलर सॉलिड में जो अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है वो कौन सा लग रहा है? Van der Waals. तो आयनिक सबसे स्ट्रांग क्योंकि दो अपोजिट चार्ज के बीच है, उससे कमजोर किसके बीच लगेगा? कोवालेंट में। और सबसे कमजोर किसके बीच लगेगा? आपके मॉलिक्यूल में। यही रीजन है कि मॉलिक्यूलर सॉलिड को तोड़ना हमारे लिए क्या होता है? आसान। बर्फ पे एक हथौड़ा मारिए, आसानी से टूट जाएगा, क्योंकि वहाँ पर कौन सा अट्रैक्शन फोर्स है? Van der Waals force of attraction. ये क्या होता है, इसका क्या मतलब है, हम लोग पढ़े हैं। बाकी अगर आपको प्रॉब्लम हो आप कमेंट कर सकते हैं। लास्ट जो टाइप है इसका, that is the metallic solid. आपके आसपास जो भी मेटल हो, लोहा, तांबा, सोना, कॉपर, चांदी, जो भी कुछ है, वो सारे के सारे किसका एग्जाम्पल्स हैं? मेटालिक सॉलिड का। ठीक है, अब एक चीज मुझे यहाँ बतानी है, मेटालिक सॉलिड में जो भी, जैसे अगर आप एक लोहे की रॉड लो, ठीक, और लोहे की रॉड में जो सारे के सारे एटम हैं वो किसके होंगे? लोहे के होंगे। जब सारे के सारे एटम लोहे के होंगे तो क्या उनकी जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है उसमें कोई चेंज होगा क्या? उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में कोई चेंज नहीं होगा। जब उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम हो गई तो क्या किसी पे प्लस किसी पे माइनस आएगा क्या? सोच के देखिए, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मतलब क्या, एक इलेक्ट्रॉन खींचेगा और एक इलेक्ट्रॉन देगा। तो जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम, ना तो कोई इलेक्ट्रॉन लेगा ना तो कोई इलेक्ट्रॉन देगा, तो वहाँ पर कोई चार्ज आएगा क्या? नहीं आएगा। तो ये सवाल हमेशा से बना हुआ था, जिसको हम लोग इलेवेंथ में भी पढ़े हैं, कि जब मेटल में कोई अट्रैक्शन फोर्स नहीं है तब वो इतना सॉलिड कैसे हो गया। तो इसको समझाने के लिए एक थ्योरी आई जिसका नाम होता है Electron gas model. Electron gas model में क्या बताया गया कि हर मेटल, आपने बखूबी पढ़ा होगा, जानते भी होंगे, मेटल मतलब क्या, जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की टेंडेंसी रखता हो। मेटल क्या, जो द-, जो इलेक्ट्रॉन दान करके धन आवेश बना ले, वो क्या है, धातु। ठीक है, जो धनायन बनाए, जो धनायन बनाए वही क्या है, धातु है। अब अगली बात समझिए, एक यहाँ पर एक फिगर है जिसमें हमने M plus से मेटल को डोनेट किया है और उसके चारों ओर क्या बनाया है, इलेक्ट्रॉन। तो आपको इलेवेंथ में मैंने पढ़ाया है कि एक थ्योरी आई, और ध्यान रखिए ये थ्योरी इमेजिनरी है कि ऐसा होता होगा, क्या हंड्रेड परसेंट ऐसा ही होता है, इसकी कोई गारंटी फिलहाल तो नहीं है। तो यहाँ पे क्या, वो इलेक्ट्रॉन उस मेटल के पूरे सिस्टम में एक फ्लो करते हैं, फ्लो करने जैसा, ठीक है। और उस इलेक्ट्रॉन के फ्लोटिंग एरिया में M plus यानी जिन्होंने इलेक्ट्रॉन दिया है वो वहाँ पर तैरते रहते हैं, और इनके बीच एक कौन सा फोर्स लगता है, स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन फोर्स, और इसी अट्रैक्शन फोर्स से वो क्या हो जाते हैं, सॉलिड। ठीक है, एक बात और जो मुझे यहाँ बतानी थी कि अगर आप इस स्ट्रक्चर को देखो तो लिक्विड स्टेट में जो वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं वो आप देखें रैंडम कहीं भी मूवमेंट कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही आप सॉलिड स्टेट में आए, हर वाटर का मॉलिक्यूल आइस में आने पर एक पर्टिकुलर सिस्टम में, एक अरेंजमेंट में कैसा है, अरेंज है। अगर आप ध्यान दीजिए किसी भी एक वाटर मॉलिक्यूल को, तो वो एक वाटर मॉलिक्यूल कितने मॉलिक्यूल से जुड़ा है, इट इज़ अ फोर। कितने से अटैच है भाई वो? अगर आप पहले वाले को देखो वो कितने से अटैच है, one two three four, four से अटैच है। तो वाटर मॉलिक्यूल की जो बर्फ में नंबर ऑफ एटम अटैच होते हैं उनका नंबर क्या होता है, फोर। इसलिए उसको हम लोग क्या कहते हैं, टेट्राहेड्रल कहते हैं। अब ये वही अगेन वही मॉडल जिसमें हम देख सकते हैं कि M plus metal electron donate कर रहा और इलेक्ट्रॉन उसके चारों ओर रोटेट कर रहे हैं, जो किसके स्ट्रक्चर बना लेगा, एक सी जैसा। उस सी जैसे स्ट्रक्चर में वो मेटल एक फ्लोट करता रहता है, तैरता रहता है, जिसके कारण वहाँ पर अट्रैक्शन फोर्स लगता है और वो एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन में जाता है। आज के लिए बस इतना ही, बाकी चीज़ें अगले वीडियो में, अगले चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे। अगर आज के इस पूरे टॉपिक में आपको कहीं कोई दिक्कत हो, कोई प्रॉब्लम हो, क्योंकि हम लोग फेस टू फेस बात नहीं कर रहे हैं, एक ऑडियो विजुअल के थ्रू बात कर रहे हैं। कोई भी समस्या हो जो आपको लग रहा हो कि मुझे नहीं आ रही है, आप वीडियो को बार बार देखिए, रिवाइंड करके देखिए, शायद आपको मदद मिले। नहीं तो आप कमेंट करिए, आप मुझे फ़ोन कर सकते हो कि सर मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है, तो मैं आपको बता दूंगा। आज के लिए धन्यवाद।